नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, आज देश भर से कई बड़ी Breaking_News आ रही है, जिनमें पहली बड़ी खबर है कर्नाटक से। जी दोस्तों, कर्नाटक में गिरेगी भारतीय जनता पार्टी की सरकार, कैबिनेट मंत्री देंगे इस्तीफा, कर्नाटक में बन सकती है एक बार फिर कांग्रेस सरकार। तो वहीं दूसरी बड़ी खबर में आपको बताएंगे कि दिल्ली में संशोधित नागरिकता कानून और एनआरसी के विरोध में भारी विरोध प्रदर्शन, जाफराबाद मेट्रो स्टेशन के पास जाम की सड़क, भीम आर्मी के भारत बंद का दिया हवाला। तो वहीं पर तीसरी बड़ी खबर के अंदर आपको बताएंगे कि भीम आर्मी के मुखिया चंद्रशेखर आजाद ने आरएसएस प्रमुख को दी चुनाव लड़ने की चुनौती। जी दोस्तों, आपको पूरी खबर बताएंगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप देश के अंदर निष्पक्ष पत्रकारिता का समर्थन करते हो तो इस वीडियो को लाइक करें और लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे देश के अंदर हमारे जैसे पत्रकार जो निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं उनका मनोबल बढ़े और वो देश की जनता की ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ उठा सकें और साथ ही गरीब मजदूर और किसानों की आवाज़ बन सकें। आज की पहली बड़ी खबर है कर्नाटक से। जी दोस्तों, कर्नाटक में गिरेगी भारतीय जनता पार्टी की सरकार, कैबिनेट मंत्री देंगे इस्तीफा, कर्नाटक में बन सकती है एक बार फिर से कांग्रेस और जेडीएस की सरकार। जी दोस्तों, कर्नाटक के जल संसाधन मंत्री रमेश जरकीहोली ने अठानी से विधायक महेश कुमथली के कैबिनेट में जगह नहीं देने पर और मंत्री पद और विधानसभा सदस्य से इस्तीफे देने के लिए कहा है। उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी विधायकों के साथ अन्याय कर रही है। जी दोस्तों, जरकीहोली और महेश उन सत्रह बागी कांग्रेस और जेडीएस के विधायकों में से हैं जिन्होंने एचडी कुमारस्वामी की अगुवाई वाली सरकार गिराने और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने में अहम भूमिका निभाई थी। अगर ये विधायक एक बार फिर से पलटी मारते हैं तो भारतीय जनता पार्टी का कर्नाटक में सुपड़ा साफ होना तय है। और बागियों का दावा है कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने उनसे मंत्री पद देने का वादा किया था, लेकिन कुमाथली को दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में हुए उपचुनाव में जीत दर्ज करने के बावजूद मंत्री नहीं बनाया गया है और तब से वह लगातार भारतीय जनता पार्टी को अपना वचन धर्म की याद दिला रहे हैं। और उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने मंत्री पद और बहुत कुछ देने का वादा किया था, परंतु अब वो अपने वादे से मुकर रहे हैं। यानी दोस्तों, इस बात से स्पष्ट है कि हो सकता है कि कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी की सरकार गिर जाए, परंतु इससे यह स्पष्ट होता है कि पिछली बार कांग्रेस और जेडीएस के विधायकों का इस्तीफा देने का मुख्य कारण था कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा मंत्री पद और अन्य लालच दिया जाना, जो लोकतंत्र में सरासर गलत होता है।
आज की अगली बड़ी खबर है संशोधित नागरिकता कानून और एनआरसी को लेकर। जी दोस्तों, दिल्ली में संशोधित नागरिकता कानून और एनआरसी के विरोध में भारी विरोध प्रदर्शन। जाफराबाद मेट्रो स्टेशन के पास जाम की सड़क, भीम आर्मी के भारत बंद का दिया हवाला। जी दोस्तों, दिल्ली के शाहीन बाग में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ पिछले दो महीने से ज्यादा वक्त से धरना प्रदर्शन जारी है। प्रदर्शनकारी महिलाएँ संशोधित नागरिकता कानून को वापस लेने की मांग पर अड़ी हुई है और उनकी मांग है कि सरकार या तो संशोधित नागरिकता कानून को वापस ले या फिर लिखित में दे कि वो एनआरसी नहीं लाएँगे। संशोधित नागरिकता कानून और एनआरसी के खिलाफ प्रदर्शन करने के लिए शनिवार देर रात से ही महिलाएँ दिल्ली के जाफराबाद मेट्रो स्टेशन के पास भी एकजुट होने लगी और धीरे-धीरे महिलाओं का हुजूम बढ़ता गया और जिसके बाद भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती कर दी गई। प्रदर्शन के चलते ट्रैफिक जाम है और उत्तर पूर्व दिल्ली के डीसीपी ने प्रदर्शनकारियों को वहां से जाने के लिए कहा है। फिलहाल प्रदर्शनकारी महिलाएं वहां धरने पर बैठी हुई है और पुलिस वहां से उन्हें हटाने की नाकाम कोशिश कर रही है और प्रदर्शन कर रही महिलाएं हाथ में तिरंगा लेकर आज़ादी के नारे लगा रही है और कह रही है कि जब तक नहीं हटेंगे तब तक मोदी सरकार संशोधित नागरिकता कानून रद्द नहीं कर देती और संशोधित नागरिकता कानून और एनआरसी से आज़ादी की मांग कर रही है। तो दोस्तों, दिल्ली के अंदर जाफराबाद मेट्रो स्टेशन के ऊपर भारी संख्या में महिलाएं विरोध प्रदर्शन कर रही है और ऐसा लग रहा है कि दिल्ली के अंदर एक और शाहीन बाग जैसा प्रदर्शन होने जा रहा है, जिसे दिल्ली पुलिस हटाने की नाकाम कोशिश कर रही है, परंतु महिलाएं वहां से हटने का नाम नहीं ले रही है। और साथ ही बता दें दोस्तों कि आज 23 तारीख को पूरे देश के अंदर भीम आर्मी ने भारत बंद बुलाया है। आज की अगली बड़ी खबर है भीम आर्मी के मुखिया चंद्रशेखर आजाद को लेकर। जी दोस्तों, मुखिया चंद्रशेखर आजाद ने आरएसएस प्रमुख को दी चुनाव लड़ने की चुनौती। जी दोस्तों, भीम आर्मी के प्रमुख चंद्रशेखर आजाद ने शनिवार को आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत को उनके संगठन के मनुवादी एजेंडे के वास्तविक जन समर्थन को परखने के लिए सीधे चुनाव लड़ने की चुनौती दी है। संघ मुख्यालय के समीप रेशमी बाग मैदान में भीम आर्मी के कार्यकर्ताओं की बैठक को संबोधित करते हुए आजाद ने मनुवाद को खत्म करने के लिए संघ पर प्रतिबंध लगाने की मांग की। आजाद ने कहा कि मैं संघ प्रमुख को एक सुझाव देना चाहता हूं कि झूठ का मुखौटा उतारिए और मैदान में आइए। यह लोकतंत्र है, अपने एजेंडे के साथ सीधे चुनाव लड़िए और लोग आपको बता देंगे कि देश मनुस्मृति से चलेगा या संविधान से। उन्होंने कहा कि संशोधित नागरिकता कानून और एनआरसी और एनपीआर संघ का ही एजेंडा है। तो दोस्तों, इस प्रकार से भीम आर्मी के मुखिया चंद्रशेखर आजाद ने सीधी चुनौती दी है आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत को चुनाव लड़ने की। दोस्तों, क्या आप इसके समर्थन में हो या विरोध में, कमेंट में जरूर बताएं।